Hello and Namaste friends, welcome back to my channel KG4Study and today I am going to show you a very important notification that is Talent Examination for a student of class 1 to class 10th. इस exam का नाम है All India Math Science Talent Exam. तो चलिए हम डीटेल से जान लेते हैं कि इस exam में क्या होने वाला है, कौन-कौन से students दे सकते हैं, इसके eligibility क्या है, process क्या है और उदेश क्या है. इंग्लिश में इसका नाम है All India Math Science Talent Exam और हिंदी में हैं अखिल भारती गरित विज्ञान परिच्छा खोज. इस exam की खास बात यह है कि इस exam में class 1 से लेके class 10th के student बैठ सकते हैं, और इस exam को conduct जो है central government नई दिल्ली द्वारा आजिक की जाती है. यह exam हर साल पे होता है और यह exam जो है 11 अकिल भारती गरित विज्ञान परतिवा खोज है. तो चलिए देखते हैं कि इस exam को लेने का उद्देश क्या है, आखिल यह exam लिया क्यों जाता है? इस exam को लेने का main उद्देश जो है बच्चों के मस्तिक्स में science और math के कोशल तक बढ़ाना है. फ्यूचर में जो competitive exam होंगे, जैसे की IIT, JE, NTSC, PSA, इस तैप के exam के लिए बच्चों को तयार करना है. खुल मिला करके बच्चों की मस्तिक्स को तर्प वितर्प करने लाइक बनाना है. और साथी शाथ जो future में competitive exam हो रहे हैं, उनसे परिचाह कराना है. अब देखते हैं exam की date. exam के जो last date है आपके exam फील करने के 10 अगस को आपका last date है. और exam जो है 21 January को होंगे. 21 January 2019 को. तो आप देखते है eligibility. कौन से बच्चे इसमें exam दे सकते हैं? इसमें इन्होंने कु class 1 से लेके class 10 के student हों. और second है कि बच्चा जो है CBSC, ICSC या कोई भी state board पे पढ़ रहा हो. वही बच्चे इस पे participate कर सकते हैं. ओके दर हम देखेंगे की इसके process कैसे हैं? मतलब क्या है? हम कैसे form feel कर सकते हैं? इसमें कुछ नहीं करना है आपको. ये जो मैं website आपको दे रही हू है उसको 8,000 प्लस medal मिलेंगे and जो second rank लाता है उसको 4,000 और medal मिलेंगे. जो third rank लाता है उसको 2,000 प्लस medal मिलेंगे. ये आपके price हैं. इसके इलावा और साथ ही आपको certificates भी दी जाएगी. इसके बाद जो rank 4 से लेके 30 के under आते हैं, उनको सांत्वाना पुरुसकार दिया अब हम एक्जाम के pattern देख लेते हैं. एक्जाम आपके एक ही होंगे, objective type के question होंगे और timing होंगे 60 minutes मतलब की एक गंटे. और subjects जो हैं आपके maths, reasoning और science इसी से question आएगे. और syllabus जो आप स्कूल में बढ़ रहे हो, वही होगा, कोई अलग से syllabus होगा. जो भी बच्चा इस एक्जाम को देगा, वह English में ही देगा, medium जो हैंपे English दिया हुआ है, और center exam center आपका school होगा. So, अब number of question देख लेते हैं, for class 122, 25 question and class 3 to 10th, 50 question. पहली से दूसरी class के बच्चों को 25 question आएंगे, और class 3 से लेके, जो तस्वी class के जो student होंगे, उनको 50 question आएंगे. और भी इसकी कोई जानकर आपको चाहिए, तो जो website में दे रही हूं www.aimstalent.com पर इस पे आप जाएंगे, आपको पूरी information मिल जाएगी. तो बच्चों ये बहुत अच्छी talent interest exam में आप सब को देनी चाहिए, इससे आपकी mind skill बहुत अच्छी दो जाएगी और आपकी exam देनी की भी skills बढ़ेगी. अगर आपके rank नहीं भी आते हैं, तो भी आपको marksuit मिल रहे हैं, इसलिए आपको exam ज़रू देना चाहिए. ओके friends, तो अगर आपको वीडियो पशन आई तो like, subscribe and share ज़रू करें. और कोई भी दिक्कत हो, तो मुझे comment करें. मिलते हैं, नेक्स वीडियो में तब तक के लिए all the मैंच को आई यह झालिए और आपको के लिए लीडियो आपको अगरू के विएले कैसे खिए थीजिए तो ऑटेवार में, थाहिए थीजिरा में ज़रू को और रहे हैं, जुरू कॉथएं, अशनी एपको टे लाइ़ हैं, जू तो एंटेना आपको टापको आपको आइए